जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अजय मौर्य और आप देख रहे हैं Ajay sir ji YouTube channel. दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए कक्षा दो के लिए गणित विषय का lesson plan लेकर के आया हूं। तो दोस्तों, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा जहां आपको सभी विषयों के सैकड़ों lesson plan देखने को मिल जाएंगे। इसलिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाइए और वहां सभी विषयों के अलग-अलग lesson plan की प्लेलिस्ट मिलेगी और वहां आप सैकड़ों lesson plan सभी विषयों के देख करके उसका लाभ उठा सकते हैं। दोस्तों, सर्वप्रथम ऊपर आप क्या लिखेंगे, पाठ योजना संख्या लिख देंगे और फिर उसके नीचे उस विद्यालय का नाम लिखेंगे जिस विद्यालय में आप शिक्षण कार्य के लिए जाएंगे। फिर उसके नीचे दोस्तों आप पांच कॉलम बनाएंगे, दिनांक, कक्षा, विषय, चक्र और अवधि। दिनांक के नीचे उस तिथि को अंकित करेंगे जिस तिथि में शिक्षण कार्य कर रहे हैं, जिस कक्षा को पढ़ा रहे हैं कक्षा के नीचे लिख देंगे, जिस विषय का शिक्षण कार्य कर रहे हैं विषय के नीचे लिख देंगे और जो घंटी होगी उसको आप चक्र में लिखेंगे और उसकी जो अवधि होगी अवधि के नीचे लिख देंगे। फिर उसके नीचे दोस्तों आप लिखेंगे प्रकरण। प्रकरण में दोस्तों आज का हमारा प्रकरण है हासिल का जोड़, हासिल का जोड़। इसके बाद दोस्तों सामान्य उद्देश्य लिखा जाएगा, सामान्य उद्देश्य लिखा जाएगा। सामान्य उद्देश्य में देख लीजिए क्या है, यहाँ देख लीजिए सामान्य उद्देश्य में नंबर एक, बच्चों को गणितीय तथ्यों का ज्ञान कराना। फिर नंबर दो, बच्चों में गणित विषय के प्रति रुचि जागृत करना। फिर नंबर तीन, बच्चों को दैनिक जीवन में गणित विषय की उपयोगिता को बताना। फिर नंबर चार, बच्चों में तर्क शक्ति का विकास करना। इसके बाद दोस्तों नंबर पाँच है बच्चों को दैनिक जीवन में जोड़ के महत्व को बताना। सामान्य उद्देश्य के बाद दोस्तों लिखा जाएगा विशिष्ट उद्देश्य। विशिष्ट उद्देश्य में देख लीजिए क्या है, बच्चों को हासिल का जोड़ आ जाएगा जिससे वे इसका प्रयोग दैनिक जीवन में कर सकेंगे। विशिष्ट उद्देश्य के बाद आप लिखेंगे शिक्षण विधि। शिक्षण विधि में दोस्तों प्रश्नोत्तर विधि है और व्याख्यान विधि है। शिक्षण विधि के बाद सहायक सामग्री का नंबर आता है। सहायक सामग्री में देखिए कांच की गोलियां तथा अन्य कक्षापयोगी वस्तुएं सहायक सामग्री हो गई। इसके बाद बच्चे का पूर्व ज्ञान लिखेंगे। पूर्व ज्ञान क्या है, बच्चों को गिनती का ज्ञान है और वह अंकों को पहचानते हैं तथा उनको बिना हासिल का जोड़ पता है। अर्थात बच्चों को गिनती पता है और बिना हासिल का जोड़ पता है। ठीक है। अब इसके बाद पूर्व ज्ञान के बाद अब प्रस्तावना, प्रस्तावना प्रश्न। तो प्रस्तावना में देखिए तीन कॉलम, क्रम संख्या, छात्राध्यापक क्रिया और छात्र क्रिया। यहाँ पहला प्रश्न करेंगे किसी एक बच्चे को खड़ा करके, यह कितनी गोलियां हैं, बच्चे को गोलियां देकर, बच्चे को गोली दे देंगे, कहेंगे बताओ ये कितनी गोलियां हैं, बच्चा गिन करके बता देगा कि पंद्रह गोलियां हैं। अगला प्रश्न किसी दूसरे बच्चे से करेंगे, तुम्हें चार गोलियां और मिल जाएं तो कितनी गोलियां हो जाएंगी, या उसी बच्चे से कर सकते हैं जिसको जिसने पंद्रह गोली बताया है। तो पंद्रह गोली उसने बताया, फिर आपने पूछ कहा कि चार गोली और तुम्हें दे दें तो तुम्हारे पास कितनी गोलियां हो जाएंगी, तो गिन करके बता देगा, कहेगा उन्नीस गोली हो जाएगी। उसके बाद यहीं से अगला तीसरा प्रश्न, और यदि तुम्हें सत्ताईस गोलियां और मिल जाएं तो कितनी गोलियां हो जाएंगी, तो यह हो जाएगा समस्यात्मक प्रश्न, क्योंकि अब आपने संख्या को क्या किया, बढ़ा दिया, आपने सत्ताईस गोली उसको एकाएक दे दिया, ठीक है। तो अब हासिल का जोड़ हो जाएगा, क्योंकि वैसे अब उंगली पे तो वो तुरंत उसको गिन नहीं पाएगा, दो चार रहता तो गिन लेता, तो अब समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा। इसके बाद अब उद्देश्य कथन कहेंगे। उद्देश्य कथन में देख लीजिए दोस्तों, उद्देश्य कथन में बच्चों आज हम लोग हासिल का जोड़ सीखेंगे, आज हम लोग हासिल का जोड़ सीखेंगे। इसके बाद आता है प्रस्तुतिकरण का नंबर। दोस्तों प्रस्तुतिकरण से पहले मैं आप लोगों से एक अपील कर रहा हूं कि अगर वीडियो को अगर आप लोगों ने लाइक नहीं किया दोस्तों, लाइक कर दीजिए, अन्यथा की स्थिति में आप लोग भूल जाते हैं दोस्तों, लाइक नहीं करते हैं। ठीक है दोस्तों, लाइक कर दीजिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा जहां आपको सभी विषयों के सैकड़ों हजारों lesson plan देखने को मिल जाएंगे दोस्तों, ठीक है। और यदि आपको और विषयों का lesson plan चाहिए या प्रकरण नहीं मिल रहा तो कमेंट बॉक्स में दीजिए, मैं कोशिश करूंगा कि lesson plan उस टॉपिक का भी बना करके आपको प्रोवाइड करूं। ठीक है दोस्तों, प्रस्तुतिकरण में दो कॉलम बनाएंगे, छात्र अध्यापक क्रिया और छात्र क्रिया। अब यहाँ देख लीजिए दोस्तों, प्रश्न देख लीजिए, पंद्रह में कितनी दहाई और कितनी इकाई है, तो छात्र बताएंगे एक दहाई पांच इकाई। अगला प्रश्न, उन्नीस में कितनी दहाई और कितनी इकाई है, बच्चे बताएंगे एक दहाई नौ इकाई। फिर अगला प्रश्न, इनको जोड़ने का क्या तरीका है, छात्र मौन हो जाएंगे क्योंकि उनको हासिल का जोड़ नहीं आता है। इसके बाद स्पष्टीकरण में आप बच्चों को जोड़ना सिखाएंगे। स्पष्टीकरण देखिए बच्चों, सर्वप्रथम हम पहली संख्या को लिख लेते हैं, फिर हम दूसरी संख्या को उसके नीचे इकाई अंक को इकाई अंक वाले तथा दहाई अंक को दहाई वाले अंक के नीचे लिखते हैं। यानी पहले हम क्या करते हैं, पहली संख्या को लिखते हैं इकाई, उसके बाद इकाई और दहाई लिखते हैं, और उसके बाद इकाई के नीचे इकाई वाली अंक और दहाई के नीचे दहाई वाली अंक को लिखते हैं। उसके बाद हम जोड़ते हैं। तो अब उसके बाद जोड़ना उन लोगों को बताएंगे कि यहाँ देखिए नौ पाँच, नौ में पाँच जोड़ेंगे तो कितना आएगा, गिन करके बताएगा बच्चा चौदह हो जाएगा। तो चौदह में आप कहेंगे कि यह देखिए चार इकाई है और एक दहाई है। तो बच्चों इकाई के नीचे सिर्फ इकाई लिखी जाती है, तो इस चार को हम क्या करेंगे, इकाई के नीचे लिख देंगे, और यह जो एक है इसको हम दहाई के नीचे लिखेंगे। तो दहाई के नीचे लिखने का मतलब है कि यही एक जो है दहाई वाली अंकों में जुड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ देखिए दहाई एक है और इकाई भी क्या है, पहली संख्या की दहाई एक और दूसरी संख्या की भी दहाई एक, एक एक दो और यह वाला एक तीन, उसको हम यहाँ लिखवा देंगे, हो जाएगा चौंतीस। अब अब बच्चों को जब बता देंगे कि हासिल का जोड़ ऐसे जोड़ा जाता है, तो अब बोधात्मक प्रश्न भी उनसे उनको प्रश्न भी दे देंगे। निम्नलिखित संख्याओं को जोड़िए, पैंतालीस धन सत्तासी, उनसठ धन अड़सठ, अठहत्तर धन अड़तालीस। उसके बाद देख लीजिए यहाँ श्यामपट्ट कार्य बच्चों को उतारने के लिए कहेंगे तो आप इसको फिल कर लेंगे, पहले जोड़ करके समझा करके तब उतरवाएंगे। जैसे यहाँ देखिए प्रकरण का नाम है हासिल का जोड़ कक्षा दो। उसके बाद देखिए इकाई दहाई उनचास धन उन्यासी, इसका जोड़ कितना है एक सौ अट्ठाईस है। और यहाँ देखिए पचपन धन सतहत्तर, इनका जोड़ है एक सौ बत्तीस। तो बच्चों को आपने बताया ही है, छात्राध्यापक बच्चों से श्यामपट्ट कार्य उतारने के लिए कहेगा। उसके बाद दोस्तों निरीक्षण कार्य, निरीक्षण कार्य होगा। छात्राध्यापक कक्षा में घूम घूम कर बच्चों की कापियों का निरीक्षण करेगा कि वह श्यामपट्ट कार्य उतार रहे हैं या नहीं। इसके बाद अभ्यास प्रश्न दे देंगे, अट्ठानवे धन अठहत्तर, छिहत्तर धन नवासी, चौवन धन सत्ताईस। एक अभ्यास कार्य हो गया। उसके बाद गृह कार्य अवश्य देंगे। गृह कार्य में निम्न लिखित संख्याओं को जोड़िए, उनचास धन सत्तासी, चौंसठ धन अठहत्तर, चौवन धन अठहत्तर। उसके नीचे हस्ताक्षर पर्यवेक्षक, फिर हस्ताक्षर छात्राध्यापक। इसी के साथ दोस्तों यह लेसन प्लान यहीं समाप्त हो रहा है। लेकिन आप लोगों से एक अपील यही है कि वीडियो को लाइक करते हुए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा जहां आपको ऐसे यूजफुल वीडियो देखने को मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।